तो गाइस तुम सभी का स्वागत है मेरे चैनल की एक और नई वीडियो पे। और आज की वीडियो में मैं तुम लोग को कई डरावने creepypastas के बारे में बताने वाला हूँ जो कि minecraft के अंदर एग्जिस्ट करने वाले हैं। और वीडियो चालू करने से पहले हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो के शाउट आउट के बारे में। तो इस वीडियो के शाउट आउट जाता है रिचा यादव को। तो thanks a lot Richa Yadav for supporting my channel. और अगर आपको भी शाउट आउट चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल से बने रहिए और मेरे चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। And let's continue to our video. तो ये एंटिटी प्लेयर्स को ज़्यादातर minecraft pe में दिखता है और इसको पहली बार दो हज़ार सत्रह को देखा गया था और इसका सीड है two three nine seven six. अब इस creepypasta को देखे हुए कई साल हो चुके हैं, तो क्या पता अब प्लेयर्स को वो इस सीड में ना मिलता हो। तो अगर तुम इस सीड में खेलोगे और तुम्हें कुछ भी पैरानॉर्मल दिखता है तो प्लीज़ भाई मेरे को बता देना कमेंट सेक्शन के अंदर। जब वन रेड आई आपके वर्ल्ड में होता है तब आपको कई अजीब अजीब नॉइजेज सुनने को मिलती हैं। वो आवाज़ें नॉर्मल नहीं होंगी क्योंकि उनकी पिच बहुत हाई होगी। रेड आई के पास उसकी लेफ्ट लेग नहीं है और उसकी स्किन कुछ ऐसी दिखती है और आप इस पे नॉर्मली सर्वाइवल वर्ल्ड में अटैक भी नहीं कर सकते हो। बी एल के स्टीव को कम्युनिटी में रिवर स्टीव और अननेम्ड स्टीव के नाम से भी जाना जाता है। इसके नाम में बी एल के का मतलब है ब्लैक। सॉरी मैं रेसिस्ट नहीं हूँ, लेकिन बी एल के सही में ब्लैक की शॉर्ट फॉर्म होती है। इसके बाद दूसरे प्लेयर्स को पोजेस करने की भी पावर है। जब वो ऐसा करता है तब उसका विक्टिम मूव नहीं कर पाता है। ये किसी भी जगह पर टेलीपोर्ट भी हो सकता है और प्लेयर से चैट के थ्रू बात भी कर सकता है। बी एल के स्टीव की पहली साइटिंग को छह जनवरी दो हज़ार अठारह को देखा गया था और वो था minecraft का version six point six point six. क्या कोइंसिडेंस है भाई। The lunar moon एक बहुत ही डरावना minecraft creepypasta है। इसमें प्लेयर को एक मून की जगह आसमान में एक बहुत ही अजीब सा मून दिखता है जिसमें एक क्रीपी सा फेस बना होता है। दिन में तो ये वर्ल्ड नॉर्मल रहेगा लेकिन रात में उन्हें ये दिखता है। कुछ लोग कहते हैं कि लूनर को सिर्फ एक पर्टिकुलर सीड में देखा जा सकता है, लेकिन वो सीड अननोन है। इसकी पहली साइटिंग की डेट अननोन और इसे कौन से वर्जन में देखा गया था वो भी अननोन। अगर आपने अपने वर्ल्ड को सिंगल प्लेयर पर सेट कर रखा हो और उसके बाद भी आपको फुटस्टेप्स सुनाई देते हैं तो समझ लेना कि वो वर्ल्ड लूनर से कर्स्ड है। जो भी वर्ल्ड लूनर के द्वारा कर्स्ड होते हैं उनमें वायरस फैलने लगता है और वो वायरस धीरे धीरे आपके पीसी में भी फैल जाता है। तो ये स्टोरी है जूक बॉक्स नाम के हॉरर क्रीचर की, जो कि इंस्पायर्ड है ट्रेवर हेंडरसन के सायरन हेड से, लेकिन इसकी हाइट एक नॉर्मल प्लेयर जितनी ही होती है। तो ये स्टोरी है जॉनी नाम के एक प्लेयर की जिसने जूक बॉक्स हेड को पहली बार देखा था। उसने अपने वर्ल्ड में डिस्क वन की नोट्स बजते हुए सुनी और ये नोट्स वक्त के साथ साथ और भी ज़्यादा तेज़ होती जाती हैं। उसे लगता है कि ये सिर्फ एक ग्लिच है और उसे वो इग्नोर मार देता है, लेकिन फिर उसे जूक बॉक्स हेड दिखता है और वो भी एक ह्यूमनॉइड एंटिटी के फॉर्म में, और तभी उसका गेम क्रैश हो जाता है और आगे की स्टोरी हमारे पास नहीं है।
Entity one thousand grey colour का होता है और उसकी वाइट कलर की ग्लोइंग आइज होती है। जिस प्लेयर ने उसे पहली बार अपने वर्ल्ड में देखा था उसने कहा है कि अब वो उस वर्ल्ड में दोबारा कभी नहीं खेल पाया। एंटिटी वन थाउजेंड के आपके वर्ल्ड में होने से आपको रैंडम लाइटनिंग स्ट्राइक दिखती हैं और वो भी बिना किसी थंडरस्टॉर्म के, और जगह जगह स्केलेटन हेड्स का दिखना भी कॉमन है। और जब भी एंटिटी वन थाउजेंड आपके वर्ल्ड में आता है तो आपके वर्ल्ड का नाम भी जरूर बदल देता है, या तो एंटिटी वन थाउजेंड रख लेगा या फिर कुछ और आपको ट्रोल करने के लिए। तो अपने वर्ल्ड के टाइटल पे नज़रें गड़ाए रखना हर वक्त। अगर तुम लोग को ऐसे और टॉप फाइव creepypastas के बारे में जानना है तो भाई इस वाली वीडियो को देखो, इसमें मैंने और टॉप फाइव creepypastas के बारे में बताया है। और भाई मैंने एक सेकंड चैनल भी बनाया पबजी और वगैरह बैटल रॉयल्स और शूटर गेम्स के बारे में, तो उसे भी ज़रूर चेकआउट कर लेना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना। इस वीडियो का एम है two hundred fifty likes and I will meet you guys in the next video.